नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है KNOWLEGDE MANTRA के एक और नए और अमेजिंग एपिसोड में। आपकी नज़रों में दुनिया का सबसे महंगा ओवर कौन सा होगा? शायद वो जिसमें एक ही ओवर की छह गेंदों पर छह छक्के लग जाए और छत्तीस रन बन जाए, जैसा कि हमने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में युवराज सिंह के बल्ले से देखा और वनडे कप में हर्षल गिब्स ने बल्ले से किया, या फिर किसी ओवर में छक्के लगने के अलावा कुछ अतिरिक्त रन भी बन जाए। लेकिन अगर हम आपको बताएं कि क्रिकेट की दुनिया का एक गेंदबाज ऐसा भी है जिसने अपने ओवर में 36 या 40 नहीं बल्कि 77 रन लुटाए हैं, तो सुनकर शायद ही आप इस बात पर यकीन करेंगे, मगर ये बात है बिल्कुल सच। इस दिलचस्प मुकाबले के बारे में आइए जानते हैं हमारे फैक्ट नंबर वन में। दरअसल ये मुकाबला 25 फरवरी 1990 को खेला गया था। न्यूजीलैंड की घरेलू टीमों कैंटरबरी और वेलिंगटन के बीच फर्स्ट क्लास मैच की ये जंग थी। क्राइस्ट चर्च में खेले जा रहे मुकाबले का वो आखिरी दिन था। वेलिंगटन का वो सीजन का आखिरी मैच था और इसे खिताब बचाए रखने के लिए हर हाल में जीत चाहिए थी। आखिरी दिन सुबह वेलिंगटन ने पारी घोषित कर दी और कैंटरबरी को जीत के लिए उनसठ ओवरों में दो सौ इक्यानवे रनों का लक्ष्य मिला। कैंटरबरी ने शुरुआती विकेट जल्द गंवा दिए और एक समय टीम महज 108 रनों पर 8 विकेट गंवाकर हार के मुहाने पर आकर खड़ी हो चुकी थी। ली जर्मन और रोजर फोर्ड ने इसके बाद मैच को किसी तरह ड्रॉ करने के लिए खेलना शुरू कर दिया। अब यही से असली कहानी शुरू होती है। मैच में दो ओवर बचे थे और वेलिंगटन के कप्तान ने बर्ट वेंस के साथ एक तरकीब भिड़ाई। बर्ट न्यूजीलैंड के बल्लेबाज थी जो अपने करियर की समाप्ति पर थी और उन्होंने आज तक गेंदबाजी नहीं की थी। कप्तान ने बर्ट को गेंद सौंप दी। उसके पीछे योजना ये थी कि बर्ट के ओवर में कैंटरबरी को इतने रन दिए जाए कि वो आखिरी ओवर में अपने दो विकेट का जोखिम लेते हुए जीत की कोशिश करे और इस प्रयास में उसके बल्लेबाज आउट हो जाए। जब ये ओवर शुरू हुआ तो कैंटरबरी का स्कोर 8 विकेट पर एक सौ छियानवे रन था, जबकि जर्मन 75 रनों पर खेल रही थी। बर्ट ने नो बॉल का सिलसिला शुरू किया। शुरुआती 17 गेंदों में सिर्फ एक बॉल वैध थी, जिस पर कोई रन नहीं बना था। इसके बाद दूसरी गेंद पर चौका लगा। इसके बाद जब ओवर खत्म हुआ तो 22 गेंदें तब तक बर्ट फेंक चुकी थी, जिनमें उन्होंने 77 रन लुटाए। इसके बाद कैंटरबरी को आखिरी ओवर में जीत के लिए सिर्फ 18 रनों की दरकार थी। इनमें से 17 रन बना लिए गए और ये ऐतिहासिक मैच ड्रॉ पर जाकर खत्म हुआ।